Hey guys, welcome to my YouTube channel FS GYAN. I am Falguni Sahu और आज मैं ग्रामर बुक का चैप्टर टू नाउन्स लेकर आई हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि हमारे चैनल की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या लिखा है? A noun is the name of a person, place, thing, animal, feeling or a thought. In other words, the name of anything is called a noun. मतलब यहाँ पे क्या लिखा है? किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान और एनिमल और किसी चीज़ की फीलिंग को noun कहते हैं। तो फ्रेंड्स, noun के कितने प्रकार होते हैं? Kinds of noun. Noun के कितने टाइप्स होते हैं? फाइव। ठीक है, तो फर्स्ट, तो फर्स्ट होता है प्रॉपर noun. ठीक है, अब a proper noun is the name of a particular person, place, animal और थिंग। ठीक है, तो ये जो प्रॉपर noun होता है वो किसी पर्टिकुलर पर्सन, प्लेस, एनिमल या थिंग का नाम होता है। Example, Rahul is a nice boy. ठीक है, राहुल एक अच्छा लड़का है। The word Rahul is a particular name of a person. जो राहुल वर्ड है वो एक पर्टिकुलर पर्सन का नेम है। So Rahul is a proper noun. तो यहाँ पे some more examples of proper noun. ठीक है, यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल्स दिए हैं प्रॉपर noun के। तो फर्स्ट है Taj Mahal is in Agra. Taj Mahal कहाँ पे है? आगरा में है। तो ताजमहल और आगरा एक पर्टिकुलर प्लेस, प्लेस का नाम है, इसलिए ये प्रॉपर noun है। Second, we live in Delhi. Delhi भी एक पर्टिकुलर प्लेस का नाम है, इसलिए प्रॉपर noun है। Third, Mumbai is one of the biggest cities of India. Mumbai एक सब एक बड़ा सिटी है, कहाँ का? इंडिया का।
तो in the above sentences Taj Mahal, Agra, Delhi and Mumbai are examples of proper noun. ठीक है, जो ये ऊपर दिए हैं उसमें ताजमहल, आगरा, दिल्ली और मुंबई क्या है, प्रॉपर noun के एग्जाम्पल्स हैं। फिर यहाँ पे क्या दिया है, कीप इन माइंड, इसे दिमाग में रखना है। Begin the proper noun with a capital letter. हमेशा हमें प्रॉपर noun कैपिटल लेटर से ही स्टार्ट करना है। ठीक है, इसके बाद सेकेंड टाइप है common noun. It is a name given in common to every person और thing of the same class और काइंड। एग्जाम्पल क्या है, Ramesh is a handsome boy. यहाँ पे क्या दिया गया है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो कॉमन noun होता है वो किसी पर्टिकुलर प्लेस या थिंग या कोई पर्सन को नहीं बताता। कॉमन noun सबके लिए यूज होता है, जैसे कि Ramesh is a handsome boy, तो बॉय सारे बॉयज के लिए यूज होता है, है ना। The word boy can be used for any boy, है ना। जो बॉय वर्ड है वो किसी के, कोई भी बॉयज के लिए यूज हो सकता है, है ना। इसके बाद it does not refer to a particular boy but it is common to every boy. ये कोई पर्टिकुलर बॉय के लिए है नहीं है ना, ये कोई भी बॉय के ऊपर यूज हो सकता है। थर्ड क्या है, collective noun. A noun that stands for a collection और ग्रुप ऑफ पर्सन्स और thing is known as collective noun. जो कलेक्टिव noun होता है किसी ग्रुप के लिए यूज होता है। एग्जाम्पल क्या है, हर्ड। हर्ड किसको बोलते हैं, अ कलेक्शन ऑफ एनिमल्स, है ना। जो कलेक्शन ऑफ एनिमल्स मतलब ग्रुप ऑफ एनिमल्स, है ना, जानवरों का झुंड। एग्जाम्पल नंबर टू क्या है, fleet. A collection of ships और वेसल्स, है ना। तो फ्लीट किसको बोलते हैं, a collection of ships, collection of ships और वेसल्स। थर्ड क्या है, crowd. A collection of people, क्या है, a collection of people. Fourth क्या है, an army, a collection of soldiers. तो फोर्थ टाइप क्या है, abstract noun. The name of things which can not be touched and can not be seen but can only be thought about और felt are known as abstract noun. तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि ये मतलब किसी चीज़ का नाम जो हम लोग, जिसे हम लोग टच नहीं कर सकते और ना ही उसे देख सकते हैं, लेकिन हम उसे फील कर सकते हैं, उसे एब्स्ट्रैक्ट noun कहते हैं।
एग्जाम्पल क्या है? Truth, beauty, happiness, joy, fear, childhood, youth, death, poverty, etcetera. Fifth क्या है? Material noun. A noun which denotes a matter of substance और which things are made is called material noun. तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, एक ऐसा noun जो किसी चीज मतलब किसी सब्सटेंस के बारे में बताता हूँ। एग्जाम्पल क्या है? Wood, iron, gold, cloth, silver, rice, sugar, water, glass etcetera. ये सब मटेरियल्स है ना, तो इसे कहते हैं मटेरियल्स noun. काउंटेबल नाउन्स, ये का, ये noun के टाइप्स नहीं है बट ये काउंटेबल्स noun है, काउंटेबल नाउन्स है। The noun that can be counted with a number are called countable nouns. Nouns जिसे हम काउंट कर सकते हैं, है ना, काउंट कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल क्या है? A book, four watches, two mangoes etcetera. Uncountable nouns. Nouns that can not be counted are called as uncountable nouns. Nouns मतलब ऐसे संज्ञा जिन्हें हम काउंट नहीं कर सकते उन्हें क्या कहते हैं? Uncountable nouns. Uncountable nouns are qualified by word that signifies amount. ठीक है, अनकाउंटेबल noun किसी चीज़ की अमाउंट बताती है, वो कैसा है, उसकी अमाउंट क्या है ये। All material and abstract nouns are uncountable noun. कोई भी मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट noun अनकाउंटेबल noun में आते हैं। Some nouns have the same form for both singular and plural number. कुछ ऐसे नाउन्स हैं जो सिंगुलर और प्लूरल दोनों में यूज होते हैं, जैसे कि dozen, score, pair, hundred, ship, deer, aircraft, saris, spices etcetera. ठीक है, some nouns are used only in the plural. कुछ ऐसे नाउन्स भी हैं जो सिर्फ प्लूरल फॉर्म में यूज होते हैं। एग्जाम्पल क्या है? Glasses, spectacles, scissors, trousers, jeans etcetera. तो फ्रेंड्स, आज हमने नाउन्स में क्या-क्या पढ़ा, नाउन्स के कितने टाइप होते हैं? Five types. There are five types of nouns. First क्या है? Proper noun. Second common noun. Third collective noun. Fourth abstract noun and fifth material noun. Friends, उम्मीद है आपको हमारा noun का चैप्टर अच्छे से समझ आया है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, अगले वीडियो में हम noun चैप्टर का एक्सरसाइज करेंगे। तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय।
Естественно, एडिट।